आयोध्या में दश्रत नंदन राम आने वाले हैं। जब राम आएंगे तो बड़ी संख्या में राम भक्त भी आएंगे। राम भक्तु की सुवधा के लिए आयोध्या में एरपोट का निर्माण हो चुका है। और आज हम आपको दिखाएंगे आयोध्या के मर्याधा पुरुषोत्तम श्री राम एरपोट के अंदर की खास तस्वीरें। इस एरपोट की खासियत यह है कि ये देश-दुनिया के बाकी एरपोट से बिलकुल अलग होगा। इसे देख कर ऐसा हैसा होगा जैसे राम मंदिर में प्रवेश किया हो। क्योंकि इसकी बनावट और डिजाइन मंदिर की तरह है। जल्द ही इस एरपोट से उड़ाने शुरू हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से इस एरपोट को तयार किया गया है। इस एरपोट के अंदर जब आप घुसेंगे तो आपको लगेगा कि जैसे आप मंदिर के परिसर में ही है। तो श्री राम एयरपोर्ट के अंदर की तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से इस एयरपोर्ट को डिजाइन किया गया है और जब राम आएंगे तो बड़ी संख्या में यहां भक्त भी आएंगे तो राम के भक्तो की सुविधा के लिए इस एयरपोर्ट को तयार किया गया है इसका निर्माण हो चुका है और ये अंदर की तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं तो ये आयोब्ध्या Airport का मुख पोटिको है, आपको हम इस तरीके से दिखा रहे हैं किस तरीके से इसकी भवता इस Airport की दिखाई देगी आने वाले वक्त में, यह आपको यहाँ पर दिखाई देगा, किस तरीके के महराब बनाएगये हैं, किस तरीके की कलाकृती है, जब आप इस एर्पोर्ट पर उत्रेंगे। पूरी तरीके से धर्मनगरी तो अहसास कराने की ये कोशिश है और ये एर्पोर्ट आपको बिलकुल धर्मनगरी के तरह दिखाई देगा। पर पैसेंजर्स के जो तमाम सुभिधाएं हैं वो आपको दिखाई देंगी यानि कि अब आखरी मोमेंट में जो जो चीजें जो फिनिशिंग के लिए होती है वो तमाम चीजें इस वक्त दिखाई दे रही हैं चारों तरफ आपको बाकी सुरक्षा के साजों सामान यहां पर लोगों के बैठने की दिवस्था है और हम आपको दिखाते हैं कि यह इस एरपोर्ट का जो लुक है इसकी जो भव्विता है वो कैसी है और साथ-साथ इसका रनवे इसका जो रनवे का स्ट्रिप है वो कैसा है तो कुछ इस तरीके का आपको यह मर्यादा पुरु पुरुषत्म श्री राम एरपोर्ट अयोध्य का दिखाई देने वाला है एक धार्मिक नगरी का एहसास भगवान राम की नगरी का एहसास यह आपको इस एरपोर्ट पर दिखाई देगा पहले फेज का का म दब्भग पूरा हो चुका है और जल्द ही इसका उधगाटन हो यहां तक की नागरी को ड्यान मंत्री आ करके इसका निरिक्षन भी कर चुके हैं और इस तरफ आपको यह एयरपोर्ट है तो आप देखिए किस तरीके की भब्विता आपको यहां पर दिखाई देने वाली है और यह जो एयरपोर्ट की पत्ती होती है जिस पर जहांज उतरें जिस पर प्लेन उतरेंगे यह आपको यहां पर दिखाई देगा तो मंदिर सा अहसास घर्मनगरी आयोध्या और उसमें स्वीराम इंटरनेशनल एयरपोर्ट कुछ इस तरीके का एहसास 22 जनवरी के पहले जरूर दिखाई देगा जब राम लिला नए भब्विराम मंदिर म प्रुवेश करेंगे